नमस्कार दोस्तों, मैं रेनू शर्मा स्वागत करती हूं आपका हमारे YouTube channel APC academy में। हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल के वीकली CRURRENT AFFAIR की सीरीज़ को और यह रहेगा OCTOBER मंथ का थर्ड पार्ट। इससे पहले हमने टू पार्ट्स को डिस्कस किया है। अगर आपने हमारी PREVIOUS VIDEO को चेक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मशहूर हिमाचल प्रदेश के शहनाई वादक सूरजमणि का संबंध हिमाचल के किस स्थान से है? हमारे पास ऑप्शन है हमीरपुर, ऊना, मंडी और लास्ट ऑप्शन है कांगड़ा। अगर बात करें राइट ऑप्शन की तो यहाँ पे हमारे पास राइट ऑप्शन रहेगा मंडी। ये मंडी से बिलोंग करते हैं। मंडी जिले के नाचन क्षेत्र के चचोट गांव के निवासी सूरजमणि को प्रख्यात शहनाई वादक के लिए भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान की उपाधि दी गई है और इनको हिमाचल का बिस्मिल्लाह खान भी कहा जाता है। इनकी बात करें तो इन्होंने पहाड़ी राज्य की लोक संगीत परंपरा को संरक्षित रखने के लिए अपना विशेष योगदान दिया है। हाल ही में अभी इनकी डेथ हुई है। बिलासपुर का जो एम्स हॉस्पिटल है वहां पे इनकी डेथ हुई है। तो मूव करते हैं next question. Next question discuss करने से पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। आई होप आपने जो है वो पुलिस की तैयारी को स्टार्ट कर दिया होगा और हम भी एक नया बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं 5 नवंबर से। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो 5 नवंबर को आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी प्रेपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं क्वेश्चंस। हाल ही में किस राज्य ने नशे की समस्या पर अंकुश लगाने के लिए संकल्प पहल का शुभारंभ किया है? यहाँ पे हमारे से स्टेट पूछा जा रहा है तो हम हिमाचल को ही डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारे पास ऑप्शन है पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। तो संकल्प जो स्कीम शुरू की गई है वो हिमाचल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है ये वाला कार्यक्रम। दिव्य ज्योति जागृति संस्थान द्वारा 6 अक्टूबर 2024 को शिमला जिले में आयोजित एक कार्यक्रम में इस पहल की घोषणा की गई। ये जो संकल्प योजना है ये कहाँ से शुरू की जाएगी या ये वाला जो कार्यक्रम है वो कहाँ से शुरू होगा? तो सिरमौर जिले के पच्छाद उपमंडल के कोटला बड़ोग जो है वहाँ से संकल्प पहल कोई को जो है वो राज्य स्तरीय आदर्श नशा मुक्ति और पुनर्वास केंद्र स्थापित किया जाएगा। तो आपने ध्यान रखना है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, हिमाचल में कहाँ पे खोला जा रहा है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, कौन सा प्रॉपर प्लेस है जहाँ पे ये खुलेगा। राज्य सरकार का लक्ष्य है कि 31 मार्च 2026 तक जो है वो हिमाचल को हरित राज्य बनाया जाएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में कौन सी university Times higher education ranking में देश के नंबर 1 प्राइवेट यूनिवर्सिटी के रूप में सूचित होने के साथ साथ जो है वो दुनिया के 500 यूनिवर्सिटी में उभर कर सामने आई है? हमारे पास ऑप्शन है सूलनी यूनिवर्सिटी, बहारा यूनिवर्सिटी और सूलनी और आपकी बहारा दोनों और इनमें से कोई नहीं। अगर बात करें राइट ऑप्शन की तो ये वाला क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया है।
तो इसका राइट ऑप्शन रहेगा सूलनी यूनिवर्सिटी जो है वो आपके टॉप प्राइवेट यूनिवर्सिटियों में काउंट हो रही है। तो इसको पूरे विश्व में बात करें तो 500 की सूची में डाला गया है। रैंकिंग में यूनिवर्सिटी को ग्लोबल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग के दोनों मानक धारकों के द्वारा टॉप 500 ग्लोबल यूनिवर्सिटीज़ में शामिल किया गया है। इसके साथ ही बात करें टाइम हायर एजुकेशन रैंकिंग में देश के नंबर वन प्राइवेट यूनिवर्सिटी के साथ साथ ये अब आपके दुनिया भर में भी 500 में इसने अपनी जगह बना ली है। तो आपने ध्यान रखना है सूलनी यूनिवर्सिटी जो है वो सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हिमाचल के कितने पुलों सहित 75 परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की हैं? हिमाचल की कितनी हैं और टोटल हमारे पास 75 हैं। पूरी बात करें इंडिया में 75 हैं और हिमाचल की कितनी हैं, तो हमारे पास ऑप्शन है थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारे पास फाइव, पाँच हिमाचल की हैं। अगर बात करें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शनिवार को जो है वो बीआरओ द्वारा 2236 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित 74 जो है वो परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है। ये परियोजनाएं हिमाचल सहित देश के आठ राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में फैलाई जाएंगी। तो आपने ध्यान रखना है कितने स्टेट में है शुरू किया गया है और कितने यहाँ पे यूटी हैं। और जो राज्यपाल के सचिव हैं उनका नाम है पीसी वर्मा, जो हिमाचल में प्रोजेक्ट दीपक के जो मुख्य अभियंता हैं, इसके जो इंजीनियर हैं उनका नाम है राजीव कुमार। ये भी वहां पे उपस्थित रहे थे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। ग्रीन हाइड्रोजन से बसें चलाने वाला जल्द देश का पहला राज्य कौन बनेगा? अभी बना तो नहीं है पर आने वाले टाइम में ये बन जाएगा, तो कौन रहेगा? फर्स्ट ऑप्शन है पंजाब, सेकंड है हरियाणा, थर्ड है हिमाचल और इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन है हमारे पास हिमाचल जो है वो फर्स्ट ऐसा स्टेट बन जाएगा। इससे पहले बात करें तो सबसे पहले ग्रीन हाइड्रोजन से बसें कहाँ पे शुरू की गई थी? तो केंद्रीय पेट्रोलियम मिनिस्ट्री हरदीप सिंह पुरी जो हमारे पेट्रोल मंत्री हैं, उन्होंने दिल्ली के कर्तव्य पथ पर देश के पहले जो green hydrogen fuel cell bus का जो है वो वहां से शुभारंभ किया था। इसके साथ ही बात करें ऑल इंडिया लिमिटेड ने 20 अप्रैल 2022 को असम जो आपका स्टेट है वहां के जोरहाट पंप स्टेशन पर भारत का पहला 99.99% जो शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट था उसका संचालन शुरू किया था। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस विश्वविद्यालय को कृषि प्रसंस्करण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? हमारे पास ऑप्शन है नौनी विश्वविद्यालय, एचपीयू, एचपीसीओ और इनमें से कोई नहीं। तो कौन सी यूनिवर्सिटी है हिमाचल की? तो इसका राइट ऑप्शन रहेगा नौनी यूनिवर्सिटी जो आपके सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। ये वाला प्रसंस्करण हुआ कहाँ पे? तो लुधियाना के कृषि प्रसंस्करण में उद्योग इंटरफेस मेले के दौरान ये पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया हमारी नौनी यूनिवर्सिटी को।
वाई एस परमार यूनिवर्सिटी औद्योगिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय भी कहा जाता है। इसमें फर्स्ट हार्वेस्ट इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी और अखिल भारतीय संस्था के द्वारा इसे ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में हिमाचल के किस जिले से संबंध रखने वाले अखिल ने कंबोडिया में 6 से 14 अक्टूबर तक हो रही एशियाई किक बॉक्सिंग प्रतियोगिता में देश का प्रतिनिधित्व कर स्वर्ण पदक जीता है? बहुत चर्चा में आए हैं, आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो इनके बारे में बहुत जो है वो दो तीन दिन से न्यूज़ में चला है। तो हमारे पास ऑप्शन है हमीरपुर, बिलासपुर, ऊना और इनमें से कोई नहीं। अगर बात करें अखिल की तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो राइट ऑप्शन रहेगा बिलासपुर। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के हैं अखिल, जिन्होंने अभी ये प्रतियोगिता जीतकर स्वर्ण पदक जीता है। तो बिलासपुर जिले के अखिल ठाकुर ने कंबोडिया में आयोजित जो यहाँ पे किक बॉल प्रतियोगिता थी उसमें जो है ये पदक जीता है। एशियाई किक बॉक्सिंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतकर न केवल इन्होंने अपना नाम रोशन किया है पर परंतु पूरे प्रदेश का नाम रोशन किया है। डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में चंबा के विधायक नायर ने बेटी है अनमोल योजना के तहत 11 लाभार्थियों के बीच कितने रुपए जो हैं वो वितरित किए हैं? हमारे पास ऑप्शन है one point three, one point three one lakh, two point three one lakh या थ्री पॉइंट थ्री वन लाख, इनमें से कोई नहीं। तो हमारे पास राइट ऑप्शन रहेगा यहाँ पे टू पॉइंट थ्री वन लाख। विधायक नीरज नायर ने कहा कि जो हमारे आंगनवाड़ी वर्कर हैं और जो आशा वर्कर हैं उन महिलाओं के द्वारा जो है वो बच्चों और जो महिलाओं के कल्याण से जुड़ी जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं उनका लाभ जो है वो हर पर्सन को पहुंचना चाहिए। ये आंगनवाड़ी और आशा वर्कर जो लोग हैं उनकी ये जिम्मेवारी है कि वो हर सुविधा जो है वो बच्चों और महिलाओं तक पहुंचाए। और विधायक ने बेटी है अनमोल योजना के तहत दो लाख इकतीस हजार रुपए की एफडीआर का वितरण किया है। 11 इसमें लाभार्थी थे और उनको इक्कीस इक्कीस हजार रुपए की एफडीआर दी गई है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कौन होंगे? अभी बनेंगे, एडिशनल चार्ज किसके पास दिया जाएगा? हमारे पास ऑप्शन है त्रिलोक सिंह चौहान, संजय सिंह चौहान, मनोज सिंह चौहान और इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारे पास त्रिलोक सिंह चौहान। अभी हमारे हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं राजीव शकधर, वो रिटायर हो रहे हैं, तो उनका जो कार्यवाहक बनाया जाएगा यहाँ पे वो बनाया जाएगा त्रिलोक सिंह चौहान को। ये हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश होंगे और 18 अक्टूबर को जब ये राजीव शकधर जो है वो रिटायर होंगे तो उनकी जगह पे ये संभालेंगे कार्यवाहक के रूप में। इससे पहले भी बात करें तो ये जो हमारे त्रिलोक सिंह चौहान है ये पहले भी जो है वो हिमाचल हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। 20 अप्रैल 2023 से लेकर 29 मई 2023 तक इनको हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया था। तब भी इनके पास एडिशनल ही चार्ज था, कार्यवाहक ही इनको बनाया गया। दूसरी बार इनको ये जिम्मा दिया गया है। अगर बात करें इनकी बर्थ का तो नाइनटीन सिक्सटी में ये पैदा हुए थे शिमला के रोहड़ू में। और ये जो आपके त्रिलोक सिंह चौहान हैं, इन्होंने बीसीएस स्कूल में जो है वो एजुकेशन की है। प्रारंभिक जो इनकी एजुकेशन है वो बिशप कॉटन स्कूल जो हमारे शिमला में है वहाँ से हुई है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाल ही में किस जिले में स्थित government hydro hydro engineering college में आने वाले समय में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनेगा? हमारे पास ऑप्शन है हमीरपुर, ऊना, बिलासपुर और इनमें से कोई नहीं। आप सभी को पता है हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज हिमाचल में एक ही जगह पे है और वो है आपके बिलासपुर के बंदला में, तो राइट ऑप्शन रहेगा बिलासपुर। बिलासपुर की बंदला धार पर गवर्नमेंट हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज में आने वाले समय में जो है वो सेंटर फॉर एक्सीलेंस बनाया जाएगा। ये जो सेंटर फॉर एक्सीलेंस है ये हमारी जो सीमेंट कंपनियां हैं उनके द्वारा इसको बनाया जाएगा। तो सीमेंट कंपनी की ओर से कॉलेज में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस तैयार करने की हर संभव जो है वो प्रयास किए जा रहे हैं। आने वाले टाइम में जो आपका अंबुजा सीमेंट है या जो आपका बागा वाला सीमेंट फैक्ट्री है उसके द्वारा इसको सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दिया जाएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपके लिए पिछली वीडियो का प्रश्न। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के लुहणू का क्रिकेट मैदान सिंथेटिक ग्रास पिच वाला देश का कौन सा मैदान बन गया है? ऑप्शन है वन टू थ्री फोर। जो राइट ऑप्शन होगी उसको आप कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे। ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.